नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में फिर एक नए नुस्खे के साथ। दोस्तों, thyroid की प्रॉब्लम तब होती है जब हमारे thyroid की ग्लैंड यानी कि thyroid की ग्रंथि हमारे शरीर में थायराइड हार्मोन्स को कम या ज़्यादा भेजने लग जाए। thyroid मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, हाइपरथायरॉयडिज्म और हाइपोथायरॉयडिज्म। अगर आपको इन दोनों में से किसी भी thyroid की प्रॉब्लम है तो उसके घरेलू और आयुर्वेदिक नुस्खों के लिए हमारे चैनल में पहले से ही video मौजूद है। इन दोनों तरह के thyroid से छुटकारा पाने के लिए आप उन वीडियोस को जरूर देखें। जब हमारे शरीर में thyroid हार्मोन्स की कमी हो जाती है या thyroid की ग्रंथि की कार्य क्षमता थोड़ी कमजोर पड़ जाती है, तब यह स्थिति हाइपोथायरॉयडिज्म को जन्म देती है और इस स्थिति में हमारे शरीर का वजन और मोटापा तेजी से बढ़ने लगता है। इसलिए ऐसी स्थिति में घरेलू नुस्खों के साथ डाइट पर भी ध्यान देना बहुत आवश्यक होता है, क्योंकि बहुत सी ऐसी चीजें होती है जिनको खाने से thyroid की प्रॉब्लम और ज्यादा बढ़ सकती है। साथ ही जिन लोगों को thyroid है उन्हें अपने डेली रूटीन में कुछ सावधानियां बरतने की बहुत आवश्यकता होती है। इसलिए आज के इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि thyroid होने पर किन चीजों को हमें अवॉइड करना चाहिए और साथ ही कौन सी ऐसी चीजें हैं जिनका सेवन करने से आप अपने thyroid लेवल और वजन को आसानी से Control करके एक बहुत ही इफेक्टिव डाइट प्लान बना सकते हैं, जिससे आपका वजन भी घटेगा और आप समय के साथ साथ thyroid की प्रॉब्लम को पूरी तरह खत्म भी कर पाएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आप आगे आने वाले सभी video में हमसे जुड़े रहें। और साथ ही अगर आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो फेसबुक के थ्रू आप हमें पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं उन चीजों की जो thyroid होने पर हमें अवॉइड करना चाहिए। इसमें सबसे पहले है सोया। सोयाबीन thyroid हार्मोन्स का सबसे बड़ा दुश्मन होता है। कई विशेषज्ञों ने तो यह तक कहा है कि अगर एक नॉर्मल इंसान भी रोजाना सोयाबीन का ज्यादा सेवन करता है तो उसके शरीर में thyroid हार्मोन्स की कमी हो सकती है, जिससे हाइपोथायरॉयड होने के चांस बढ़ जाते हैं। इसलिए जिन लोगों को पहले से ही thyroid है उन्हें इसका इस्तेमाल कम से कम करना चाहिए। शरीर में सोयाबीन का प्रवेश करने के लिए सोयाबीन का तेल सबसे बड़ा स्रोत होता है, इसलिए सोयाबीन का तेल यूज ना करें। उसकी जगह वर्जिन कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल या फिर सरसों के तेल का इस्तेमाल करें। और साथ ही सोयाबीन की अन्य चीजें जैसे कि सोया मिल्क और सोया पनीर का भी इस्तेमाल कम से कम करें। इसके अलावा अगर आप चाइनीज फूड ज्यादा खाते हैं तो उसे भी कम कर दें या फिर कम सोया सॉस वाला चाइनीज खाएं। इसके अलावा thyroid के मरीज को ग्लूटेन का सेवन भी कम से कम करना चाहिए। ग्लूटेन ज्यादातर सफेद आटे से बनाई हुई चीजें जैसे कि पाव, ब्रेड, डबल रोटी और अन्य मैदे और आटे से बनी हुई चीजों में अधिक मात्रा में होता है। जब भी हम इस तरह की चीजें खाते हैं तो इसे पचने में बहुत समय लगता है और यह हमारी छोटी आंत में भी तकलीफ पैदा करता है। और साथ ही इसकी वजह से thyroid में ली जाने वाली दवाइयाँ और भोजन के पोषक तत्व हमारे शरीर में पूरी तरह नहीं जा पाते हैं, जिससे हमारे शरीर में दवाइयों का असर भी कम होता है और पोषक तत्वों की भी कमी हो जाती है। इसलिए इसका सेवन कम से कम करें।
इसके अलावा thyroid में क्रूसीफरस वेजिटेबल्स यानी कि सलीबाधारी सब्जियों का भी सेवन कम करना चाहिए। इसके अंदर ज्यादातर गोभी बंद सब्जियां जैसे कि फूल गोभी, पत्ता गोभी, ब्रोकली, सरसों, इस तरह की सब्जियां आती है। इन सभी में गोइट्रोजन अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमारे शरीर में आयोडीन की मात्रा को कम करता है। इसलिए जिन लोगों को भी आयोडीन की कमी के कारण thyroid हुआ है वो लोग इन सब्जियों का कम से कम इस्तेमाल करें। इसके अलावा चीनी का इस्तेमाल करना भी thyroid में बहुत हानिकारक होता है, क्योंकि thyroid की बीमारी में शरीर का मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है, जिससे हमारे शरीर का वजन तेजी से बढ़ता रहता है। ऐसी स्थिति में चीनी यानी कि शक्कर का कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि जितनी भी चीजें हम खाते हैं उसमें से केवल शक्कर ही एकमात्र ऐसा पदार्थ है जिसको खाने से हमारे शरीर को किसी भी तरह का फायदा नहीं होता, क्योंकि चीनी की न्यूट्रिशन वैल्यू जीरो होती है, परंतु इसका स्वाद मीठा होने की वजह से लोग इसका अधिक सेवन करते हैं। लेकिन मीठा खाने से बहुत ज्यादा तेजी से मोटापा बढ़ता है, जो कि thyroid में पहले से बढ़ रहे वजन को और बढ़ावा देता है। इसलिए चीनी या उससे बनी हुई मीठी चीजों का सेवन बहुत ही कम करें। इसके अलावा एक और बहुत महत्वपूर्ण चीज है जो thyroid के मरीजों को बिल्कुल नहीं खाना चाहिए, वह है जंक फूड। जंक फूड को 3 कैटेगरी में बांटा जा सकता है। डीप फ्राइड यानी कि तला हुआ खाना, फैटी फूड यानी कि मैदा युक्त चर्बी पैदा करने वाला खाना, और प्रोसेस्ड फूड यानी कि पैक्ड फूड। तला हुआ या चर्बी पैदा करने वाली चीजें खाने से हमारा मोटापा बढ़ता है, जो कि हमारे शरीर में thyroid हार्मोन्स को अवशोषित होने से रोकता है। इसके अलावा प्रोसेस्ड फूड जैसे कि चिप्स, बिस्किट या रेडी टू कुक आइटम जैसे कि इंस्टेंट नूडल्स, सूप्स और स्नैक्स, इस तरह की चीजें ज्यादातर सील्ड पैक आती है और इन्हें अधिक समय तक चलाने के लिए इनके अंदर प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं, जिसकी वजह से इनमें पोषक तत्वों की मात्रा बहुत कम होती है और हमारे शरीर में तेजी से चर्बी पैदा करने के साथ साथ इनका सेवन करने से ब्लड प्रेशर बढ़ने तक की संभावना होती है। अगर आप thyroid की दवाई लेते हैं तो कैफीन का सेवन करने से उस दवाई का असर कम हो सकता है। रोजाना पी जाने वाली चाय और कॉफी में कैफीन बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है और यह चाय और कॉफी के साथ चीनी मिला देने से यह दवाई का असर तो कम करती ही है, साथ ही शरीर में मोटापा भी बढ़ाती है। इसलिए जिन लोगों को सुबह उठकर या फिर दिन में चाय या कॉफी पीने की आदत है, वो लोग बिना शुगर मिलाए इसका सेवन करें और साथ ही चाय कॉफी पीने और दवाई लेने के समय के बीच में कम से कम 1 घंटे का गैप रखें, यानी कि दवाई लेने के 1 घंटे पहले या दवाई लेने के 1 घंटे बाद चाय या कॉफी का सेवन न करें। तो दोस्तों, यह तो बात हो गई उन चीज़ों की जिनका सेवन हमें Hyperthyroid होने पर नहीं करना चाहिए। इसके बाद अब बात करते हैं उन चीज़ों की जिन्हें आप thyroid में खा सकते हैं और साथ ही इनकी मदद से आपका thyroid लेवल बहुत तेजी से इम्प्रूव होगा। अच्छे परिणाम पाने के लिए thyroid में लिए जाने वाले भोजन में 30% सलाद, 30% उबला हुआ खाना और 40% मुख्य भोजन, इस अनुपात में अगर खाना खाया जाए तो thyroid को आसानी से Control में रखा जा सकता है। सलाद के लिए प्याज, खीरा, गाजर और स्प्राउट का सेवन करना बहुत फायदेमंद होता है। प्याज हमारे खून को साफ करता है, साथ ही गाजर में जिंक और विटामिन ए पाया जाता है जो कि thyroid के लिए बहुत अच्छा होता है, इसलिए गाजर का सेवन जरूर करना चाहिए। इसके अलावा स्प्राउट यानी कि अंकुरित आहार के लिए आप चने और दालों का इस्तेमाल कर सकते हैं। सलाद में अंकुरित आहार खाने से यह हमें ताकत प्रदान करता है, जिससे दिन भर में हमें कम थकान महसूस होती है। लेकिन स्प्राउट्स को कच्चा ना खाएं, खाने से पहले उन्हें गर्म पानी में 5 मिनट के लिए बॉईल कर लें। इसके अलावा उबले हुए भोजन के लिए आप आलू का इस्तेमाल कर सकते हैं। आलू को अगर उबाल लिया जाए तो यह मोटापा नहीं करता है और इसमें पोटेशियम की मात्रा अधिक होती है, जिससे हमारे शरीर का मेटाबॉलिज्म अच्छा होता है। इसके अलावा शकरकंद यानी कि स्वीट पोटैटो और ग्वार फली को भी उबाल कर खाया जा सकता है। इसके अलावा दिन के मुख्य भोजन में ज्यादा से ज्यादा फलीदार सब्जियों का इस्तेमाल करें। फली वाली सब्जियों में जिंक और आयरन की मात्रा ज्यादा होती है और इसमें प्रोटीन के साथ साथ सेलेनियम भी अधिक होता है, जो कि thyroid के लिए एक बहुत ही जरूरी पोषक तत्व है। इसके अलावा मेन मील में ब्राउन राइस और दालों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे भी हमारे शरीर को अधिक मात्रा में प्रोटीन मिलता है और हमारी चर्बी भी नहीं बढ़ती है, जिससे हमारा शुगर लेवल भी Control में रहता है। इसके अलावा thyroid में विटामिन बी का भी इंटेक होना बहुत जरूरी होता है, जिसके लिए दही और दूध का इस्तेमाल अधिक किया जाना चाहिए। 1 कप या 1 कटोरी दही में 88 माइक्रोग्राम्स आयोडीन होता है, जो कि thyroid की बीमारी में रोजाना आयोडीन की जरूरत को काफी अच्छे से पूरा कर सकता है। साथ ही दूध और दही दोनों में ही सेलेनियम, प्रोटीन और विटामिन बी पाया जाता है, जो हमारे शरीर में थायरोक्सिन हार्मोन्स की वृद्धि करता है। इसलिए रोजाना सुबह या शाम 1 ग्लास दूध और दिन में 1 से 2 कप दही का सेवन जरूर करें। अगर आप नॉनवेज खा सकते हैं तो thyroid में फिश यानी कि मछली का सेवन सबसे ज्यादा असरदार होता है और डॉक्टर्स भी इसकी सलाह देते हैं, क्योंकि फिश में ओमेगा 3 फैटी एसिड और सेलेनियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि thyroid के लिए सबसे जरूरी पोषक तत्व होता है। इसके अलावा अंडे का भी सेवन किया जा सकता है। अंडे में विटामिन बी और प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है, जो कि हमारे शरीर में हार्मोन्स के बैलेंस को बनाए रखने में मदद करती है। इसलिए डिनर या लंच में फिश और अंडा जरूर खाना चाहिए। इसके अलावा thyroid में विटामिन बी के साथ साथ विटामिन डी भी बहुत जरूरी होता है, जिसके लिए मशरूम का इस्तेमाल बहुत फायदेमंद होता है। मशरूम के अंदर प्रचुर मात्रा में विटामिन डी और आयोडीन पाया जाता है और साथ ही इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट तत्व हमारी thyroid की ग्रंथि के लिए बहुत लाभकारी होते हैं, इसलिए मशरूम का सेवन भी जरूर करें। इसके अलावा thyroid में ड्राई फ्रूट का सेवन भी अधिक करना चाहिए। ड्राई फ्रूट में वॉलनट यानी कि अखरोट का इस्तेमाल सबसे अच्छा होता है। अखरोट हमारे दिमाग की सेहत को अच्छा बना के रखता है, जिसकी वजह से टेंशन और स्ट्रेस का लेवल भी कम होता है और इस कारण हमारी thyroid की ग्रंथि अच्छी तरह काम कर पाती है। हाइपोथायरॉयडिज्म में फलों का सेवन भी अधिक करना चाहिए। सेब, पाइनएप्पल, अनार और खरबूज का रोजाना सेवन करना बहुत फायदेमंद सिद्ध होता है। खरबूज के अंदर अधिक मात्रा में पोटेशियम होता है, जो कि हमारे मेटाबॉलिज्म में तेजी से इम्प्रूवमेंट लाता है। इसके अलावा अनार के अंदर विटामिन ए, बी और सी पाया जाता है। साथ ही इसकी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज thyroid में बहुत ज्यादा लाभकारी होती है, इसलिए रोजाना सुबह या शाम अनार और खरबूज का सेवन जरूर करें। इसके अलावा जूस पीना भी thyroid में बहुत फायदेमंद होता है। ऑरेंज, अंगूर, पाइनएप्पल और गाजर का जूस जिन लोगों को भी thyroid है उन्हें दिन में कम से कम 2 बार जरूर लेना चाहिए। इससे हमारे शरीर को एनर्जी मिलती है और साथ ही हमारे शरीर में पोषक तत्वों की कमी को भी दूर करता है। Hyperthyroid होने पर हमारे शरीर का वजन बढ़ने लगता है, इसलिए हमें हमारी बॉडी को डिटॉक्स करते रहना बहुत जरूरी है। इसके लिए अदरक, wheat grass juice, और Green Tea, यह तीनों ही बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। अदरक के अंदर मैग्नीशियम, जिंक और पोटेशियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जिससे हमारा thyroid लेवल Control में रहता है। और साथ ही अगर गले में किसी तरह की सूजन हो गई हो तो उसके लिए भी अदरक बहुत लाभकारी होता है। इसलिए रोजाना अदरक को उबालकर उसका पानी पीना चाहिए और साथ ही खाने में भी अदरक का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। इसके अलावा Wheat grass juice हमारे शरीर में मौजूद विषैले पदार्थों को बाहर निकालकर बॉडी में हीमोग्लोबिन की मात्रा को बढ़ाता है, जो कि हमारे वजन को बढ़ने से रोकता है। और Green Tea में पाई जाने वाली एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज हमें दिन भर एनर्जी प्रदान करने के साथ साथ हमारे शरीर में जमी हुई चर्बी को भी खत्म करती है। इसलिए रोजाना चाय या कॉफी की जगह 2 से 3 कप Green Tea पिएं और हफ्ते में कम से कम 3 बार खाली पेट Wheat grass juice का सेवन करें। इन सारी चीजों के साथ thyroid में हमारे शरीर को साबुत अनाज की भी जरूरत होती है। साबुत अनाज के लिए ओट्स का इस्तेमाल सबसे बेहतर होता है। ओट मील के अंदर फाइबर, विटामिन और सिलेनियम पाया जाता है। इसके इस्तेमाल से शरीर में चर्बी जमा नहीं होती है और साथ ही हमारा thyroid लेवल भी Control रहता है। इसके अलावा thyroid में नारियल के तेल का सेवन भी बहुत लाभकारी होता है। नारियल का तेल मोटापा नहीं करता और इससे हमारा मेटाबॉलिज्म भी इम्प्रूव होता है। इसलिए डॉक्टर्स भी नारियल के तेल का सेवन करने की सलाह देते हैं। नारियल के तेल का इस्तेमाल खाना पकाने में या खाने के साथ मिलाकर भी किया जा सकता है। तो दोस्तों, इस तरह से इन सारी चीजों को मिलाकर सुबह से लेकर शाम तक के लिए आप एक इफेक्टिव डाइट प्लान बना सकते हैं, जो कि thyroid लेवल को इम्प्रूव करने के साथ साथ वजन घटाने में भी आपकी मदद करेगा। इसके अलावा दिन भर में ज्यादा से ज्यादा पानी पिए, क्योंकि पानी पीते रहने से शरीर में जमा टॉक्सिन्स बाहर निकलते रहते हैं और भूख कम लगने के साथ साथ वजन कम करने में भी यह हमें फायदा पहुंचाता है। इसके साथ ही कोशिश करें कि रोजाना एक समय एक्सरसाइज के लिए अलग से जरूर निकालें। ऐसा करने से हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत होता है और मेटाबॉलिज्म भी स्ट्रांग होता है, जिससे दिन भर में खाई गई दवाइयां और पोषक तत्व हमारे शरीर में पूरी तरह अवशोषित हो पाते हैं। एक्सरसाइज करने से किसी भी बीमारी को ठीक करने में कम समय लगता है, इसलिए रोजाना सुबह एक्सरसाइज जरूर करें। जिन लोगों को भी thyroid होता है उन्हें दिमागी रूप से भी स्वस्थ रहने की बहुत जरूरत होती है, इसलिए ऐसी स्थितियों से दूर रहें जिनसे आपके दिमाग पर स्ट्रेस आता हो, क्योंकि टेंशन और स्ट्रेस लेने से thyroid की प्रॉब्लम और अधिक बढ़ जाती है और सारी ली गई दवाई और नुस्खे बेअसर हो सकते हैं। इसलिए कम से कम स्ट्रेस लेकर ज्यादा से ज्यादा खुश रहने की कोशिश करें। इसी के साथ उम्मीद करता हूँ कि आज का यह video आपके जीवन में बहुत ही कारगर सिद्ध हो। लाइक कीजिए अगर आपको ये video पसंद आया हो, कमेंट कीजिए अगर आपकी कोई राय या फिर कोई सवाल हो, और शेयर कीजिए उन लोगों से जिन्हें इनकी जरूरत है। और अंत में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।